हेलो दोस्तो दोस्तो यहने शेल्टकर में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रैगन फूरूट के बारे में दोस्तो आज कल ड्रैगन फूरूट बहुत ही ज्यादा फेमश हो रहा है तो चलिए आज हम बात करते हैं कि तो बढ़ती ही है उसके साथ साथ कई गंभीर बिमारियों में भी फाइदा देता है कोरोना के साल में ड्रेगन फूर्ट बहुत ही ज्यादा फेमश हो गया है क्योंकि सब लोग इम्मुनुटी बढ़ाने वाले चीज़ें धूड रहते हैं जिसमें ड्रेगन फूर्ट का सेब बहुत ही ज्यादा क्या गया है ड्रेगन फूर्ट दो तरह का आता है एक अंदर से सफेद होता है दोसरा गुलाबी दोनों में पूस्टिक तक तो तक्रीबन एक जैसा ही होते हैं तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं ड्रेगन फूर्ट कहां शे आया दोस्तों ड्रेगन फ और धीरे धीरे एशिया और दुनिया के बाग की देशों में भी फेमस हो गया है दोस्तों आप भारुत में भी इसकी खेती की जाती है और काफी फाइदमध भी है एक ड्रेगन फूर्ट की कीमत तक्रीबान सव है जो आप अंदाजा लगा शकता है कि कितना फाइदमध है तो अक्सिडेन पाए जाते हैं विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि रोग पृत्रोद्ग छमता बढ़ाने में फाइदा देता है छोटे छोटे जो बीच होते हैं एक काफी पूस्टिक होते हैं जो कि पेट के लिए भी फाइदे मांत रहते हैं नमबर टू डायबेटीस कंट्रूल करता है दोस्तो डायगन फूर्ट में नेचरेल एंटी वक्सिडेन होते हैं इसके लवा इस में फ्लेवोनाइट एसकोर्बीक एसिर जैसे विटामिन सी कहा जाता है ऐसे तो पाए जाते हैं जो कि डायबेटीस के मरीजों के लिए फाइदे मनत रहत अगर आप डायबेटीज के खत्रे से बचना चाहते हैं तो ड्रेगन फ्रूट का सेबोन जरूर करें नमबर त्री कुलेस्टरॉल कंट्रूल में करता है दोस्तों ड्रेगन फ्रूट कुलेस्टरॉल को घटाने में मदद करता है हमारे सरी में दो तरह के कुलेस्टरॉल होते ह एक है बेड कोलेस्टरॉल को कम करता है और गूट को बढ़ाने में मदद करता है दोस्तो ड्रागन फूर्ट में छोटे छोटे काले बीच होते हैं इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड पाया जाता है जो कि दिल के लिए फाइदे मन्त रहता है और दोसरा एक कुलेस्टरॉल को कंट्रूल में रखता है दोस्तो ड्रागन फूर्ट को अपकी पेट की समस्याओं के लिए भी फाइदे मन्त माना जाता है ड्रागन फूर्ट में अच्छी माईक्रोबाइवन पाये जाते हैं जो कि पेट की आतों के लिए फाइदेमंत रहते हैं। इसमें फाइबार भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि खाना पचाने में मदद करता है। नमबर सीक्स हड्या मसबूत बनाता है। दोस्तो ड्रैगन फ्रूड में कैलसियाम, फोश्परास, मैगनेसियाम, काफी मात्रा में पाया जाता है जो कि आपकी हड्या मसबूत बनाने में मदद करता है। इसमें जो एंटिवाक्सिरिन पाया जाते हैं ये जोडों की दॉट और गठिया से भी आराम दिलाता है। दोस्तो लोगों के मन में इस सवाल हमेशा आता है कि गरभभभभस्ता में हम क्या खा सकते हैं और क्या नहीं खा सकते हैं तो गरभभभभस्ता में ड्रैगन फ्रूड का सेबन क्या जा शकता है। गरोबती मोहिलाओं के लिए ड्रेगन फूर्ट बहुत ही फाइदेमन्त रहता है। ये एनेमिया के कारण होने वाले खून की कमी को पूरा करता है और सिसू के लिए भी फाइदेमन्त रहता है। नमबर एड, तचा के लिए फाइद मन्त दोस्तो डुश्टी ड्रेगन फ्रूड में विटमिन C भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि आपकी स्किन के लिए भी फाइदमन्त रहता है इसकिन पर गलो लाता है और इसके साथ ही इसमें विटमिन B3 भी पाया जाता है जो स्कीन को ठीक करने में मदद करता है और आपकी तोचा को चमुतकार भी बनाता है नमबर नाइन, कैंसर का रिक्स कम होता है दोस्तो, रिचार्च के उनसर, ड्रैगन फूड में कैंसर में भी आराम दिलाता है इसमें anti-nutrient, anti-oxidant, anti-tumor, anti-oxidant, anti-inflammatory गुन पाये जाते हैं कई research में साबित हुआ है कि dragon fruit में पाये जाने वाले एक खास गुन महिलाओं को breast cancer से भी बचाता है तो दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक आप दोस्तों के साथ और सौफ फेस्बुक पर शेयर जरूर करें ऐसे ही लाइफ इस टेल सस्त और सुन्दस जुड़े वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्वाल आपका दिन शुबर है